हेलो डियर फ्रेंड्स, internet के ज़माने में आपको स्वागत है। क्या आप जानते हैं, आप तो आज 5G और 4G ज़माने में एंजॉयमेंट में रुके हुए हैं। क्या आप जानते हैं 2G से 5G तक आने में कितना समस्या आई, कितना तकलीफ़ें आई और कितना सडनली कितना स्पीड से ग्रो हो रहा है जो internet सिस्टम, ये बनने में कितना वक्त लगा, क्या पता है आप सबको? चलिए आज जानते हैं ये सब चीज़ें और समझते हैं धीरे धीरे। चलिए शुरुआत करते हैं। पहले इंट्रोडक्शन है इवोल्यूशन ऑफ mobile internet, जो कि आज 5G तक पहुंच चुका है। ये सब 2G से ही शुरुआत हुआ था। ओके, तो 2G, 2G से अपकमिंग 5G तक हम कैसे पहुंचे, आज इस वीडियो में हम आज जानेंगे। ओके, तो चलिए, तो पहले जब छोटे-छोटे फ़ोन्स थे ना, पहले जब छोटे-छोटे फ़ोन्स थे ना, ऐसे ही तो फ़ोन्स आप सबने देखे होंगे जब बच्चे थे। आपकी तो बच्चे नहीं देखे होंगे, आपकी बच्चे तो बड़े-बड़े फ़ोन्स देखते हैं ना, स्क्रीन टच वाले फ़ोन देखते हैं, वीडियो कॉलिंग इजीली हो रहा है। ओके, पहले तो कॉल करने के लिए भी बहुत तकलीफ़ें होती थी, लोग जानते नहीं थे, एस टी डी बूथ्स हुआ करती थी, अब तो कुछ भी नहीं है। तो पहले जो एस टी डी बूथ्स हुआ करती थी वो ऐसे ही थी, बस पहले आया 2G era. 2G era में क्या हुआ, समनली सडनली क्या हुआ, डिजिटल कम्युनिकेशन में पहली बार हम उतरे। ओके, तो छोटे-छोटे जैसे कॉल्स हुई और फेसबुक आई, उस, उस ज़माने में ही फेसबुक आ गई थी। छोटे-छोटे कम्युनिकेशन को बढ़ावा मिल रहा था और जैसे छोटे-छोटे से internet की शुरुआत हुई। ओके, तो मगर इसमें तकलीफ़ क्या थी, इसमें तकलीफ़ थी स्पीड की। ओके, किसकी तकलीफ़ थी? स्पीड की। कुछ भी स्पीड नहीं था, वन मिनट में मतलब हंड्रेड के बी के ऐसे ही कुछ हो रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा स्लो था। और आप अगर कॉमेडी देख सकते हो तो जान सकते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं। ओके, नेक्स्ट आई, अब आना था three G revolution. Three G revolution जब आया ना, वो तहलका मचा कर रख दी। पर क्या हुआ, internet ना, 3G का internet बहुत एक्सपेंसिव हो गई। क्या हो गई? एक्सपेंसिव हो गई। मतलब वन जी बी डाटा ना, वन जी बी डाटा को ख़रीदने के लिए हज़ारों रुपए गंवाने पड़ते थे, समझ रहे हो ना। तो इतना आज जो one G B two G B आज जो एक दिन में खर्च हो जाता है और ना जाने कितना जी बी खर्च खर्च होता है, क्योंकि अब तो broadband जिसकी लगी हुई है ना, वो ही जानते होंगे। ओके, लेकिन पहले वन जी बी एक महीना की कैपेबिलिटी रखती थी और हज़ारों रुपए इसके लिए देना पड़ता था। ओके, और ये इंडिया में कौन लीड कर रहा था? एयरटेल पूरी तरह से लीड कर रहा था। ओके, तो उसके बाद उसके बाद क्या हुआ? ओके, तो इसमें से हमें मिला क्या? हमें ब्राउजिंग करने में इजीली ब्राउजिंग कर पाए, स्पीड आई। ओके, स्पीड आई, उसके साथ ही ब्रॉडबैंड्स, छोटे छोटे ब्रॉडबैंड्स आए, broadband की पहली बार शुरुआत हुई। उसके साथ इंट्रोडक्शन किया गया हमारे H H H S P A feature को, जो कि फर्दर वो स्पीड और हमारे गेमिंग प्लेटफॉर्म के लिए सबसे अच्छा साबित हुआ। ओके, उसके बाद उसके बाद हम आ गए फोर जी एडवांटेजेस में। ओके, फोर जी एडवांटेजेस ऐसे एक रिवोल्यूशन था ना, ये होना ही था। ये हुआ जो ना भाई साहब तहलका मच गई। internet सिस्टम क्या है इससे पता चलता है। फोर जी एडवर्टाइजमेंट ये जबकि चल रहा है, लगभग दो साल चली, उसके बाद 5G अब आने वाली है। मतलब इतना ग्रोथ, समझ रहे हो ना कितना स्पीड से वर्क कर रहा है internet सिस्टम अब, और इसमें उतर उतरना चाहते हैं हर कोई। ओके, उसके बाद अब तो आने वाला है सैटेलाइट सिस्टम। जैसे ये तो ये जो सब ये जो सब internet है ना, ये सब कुछ स्पेक्ट्रम के माध्यम से, सब कुछ ओआर के माध्यम से लाया जाता है। ओके, समंदर से खरीदा जाता है, अमेरिका से, चीन से, इन सबसे ये नेटवर्क खरीदा जाता है, स्पेक्ट्रम खरीदा जाता है। पर पहली बार क्या होगा, जैसे स्टारलिंक और अब वेब वेब लिंक, ओके, ये दोनों उतर रहे हैं मैदान में। किसके मैदान में? सैटेलाइट के ज़माने में उतर रहे हैं, क्योंकि डायरेक्टली सैटेलाइट के माध्यम से पूरी तरह से स्काई टाइप से आपको भेजा जाएगा internet. ओके, तो देखते हैं चलिए फोर जी में क्या हुआ। फोर जी ऐसे technology था ना जो internet के ज़माना को बदल के रख दिया, और उसमें भूमिका लेता है कि कौन? जियो। जियो का नामो निशान नहीं था, पहली बार जियो ने लॉन्च कर दिया फोर जी को, क्योंकि उसे पता था कि फ्यूचर internet का कितना ज़रूरतमंद है और कितना जायज़ है। ओके, तो एक साल पूरी तरह से फ्री दे दिया, एडिक्टेड बना दिया फोर जी का। उसके बाद और किसी की वजह नहीं थी कि 3G और 2G चलाए, क्योंकि हर कोई 4G का मज़ा ले रहा है अब तक। ओके, तो 4G जब आया तो उसके साथ क्या हुआ? उसके साथ ये था कि वीडियो कॉलिंग हाई क्वालिटी हो गई, स्ट्रीमिंग जो भी चाहे स्ट्रीमिंग हाई क्वालिटी हुई, और उसके साथ वीडियो कॉल्स फास्टर हुआ और डाउनलोडिंग भी फास्टर हो गई। ओके, तो ब्राउजिंग फास्टर हुआ, सब कुछ फास्टर हो गया। ओके, और लोगों को, लोग इससे बहुत अच्छी तरह से मज़ा लेने लगे। और आज अब अगर हम और आप यूट्यूब देख रहे हैं और यूट्यूब में वीडियो पोस्ट कर पा रहे हैं, स्ट्रीमिंग कर पा रहे हैं, लाइव स्ट्रीम कर पा रहे हैं, ये सब कुछ 4G का देन है। ओके, ये सब कुछ 4G का देन है। ओके, उसके बाद आते हैं बड़े जेठा साहब, बड़े भाई साहब, कौन? 5G। ओके, 5G का एडवांटेजेस क्या हुआ? 5G का एडवांटेजेस है जो मैं बता रहा था ना, सैटेलाइट, उसके बारे में। ओके, स्पेस वर्क, जो भी, जो भी वर्क है ना, वो बहुत ज़्यादा स्पीडली वर्क करेगा। पर सेकेंड ये हंड्रेड जी बी तक जा सकता है, मतलब इसकी फुल स्पीड जो मैं बता रहा हूँ ना उसके मामले में। ओके, 4G कितना था? 4G ट्वेंटी से ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव जी बी तक ही था, बस इतना ही। ये डायरेक्ट जंप कर रहा है हंड्रेड जी बी पर सेकेंड। ओके, तो कितना फास्टेस्ट है आप सब तो अंदाज़ा लगा सकते हैं ना। तो 5G जो भी रिवोल्यूशन लाएगा ना, वो भाई साहब एक रिवोल्यू-, वो रिवोल्यूशन नहीं, वो इनोवेशन होगा, क्योंकि technology ज़माने में एआई तो आप सब सुने होंगे, अगली वीडियो होगा एआई पर। ओके, तो एआई तो आप सबने सुने होंगे। एआई का जो एडवांटेजेस लेके आए ना, वो भाई साहब वो 5G होगा। क्यों? क्योंकि एआई को स्पीड ज़रूरत होती है और एआई को पूरी तरह से technology एक न्यू रेवोल्यूशन ज़रूरत है जो हाई technology हाई लेवल के स्पेक्ट्रम के साथ आए, और उसको लीड कौन करेगा? एआई करेगा। तो जिस अब लड़ाई होगी एआई की, जो कि एआई पहले से ही कदम रख चुकी है यूट्यूब के माध्यम से और ना जाने कितने एप्लीकेशन से माध्यम से। ओके, तो हर कोई अब एआई इस्तेमाल करना शुरुआत कर चुका है और हम 5G जनरेशन में पहुंच चुके हैं। ओके, तो आगे के ज़माने में जब सिक्स जी लॉन्च होगा ना, जब सिक्स जी आएगा तो वो भाई साहब वो क्या होगा <laughs> पता नहीं, वो रोबोटिक्स का ज़माना चलेगा, क्योंकि हर जगह जैसे हॉलीवुड की मूवी में होता है ना रोबोट्स जो यूज़ किया जाता है, ऐसे ही आसपास की ज़माने आसपास के एरिया में रोबोट्स ही हमें देखने मिलेंगे और मानवता की धीरे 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 ग्रोथ कमेगा और उसके साथ technology की ग्रोथ हाई प्रोफाइल बनते जाएगा, क्योंकि हर कोई अब दौड़ रहा है technology में। ओके।